अगर आप अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट प्रेडिक्शंस करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे हैं, watch my free training program जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए April 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अप्रैल मंथ में आपके Partner की आपके लिए इस Relationship के लिए क्या एनर्जीज रहेंगी, finally you know April month में क्या हो रहा है, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अप्रैल मंथ की एनर्जीज को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं April 2024 की Love Tarot Reading. चलिए वर्गोस, आप लोगों के लिए देखें कि April 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर अप्रैल स्टार्टिंग में आप अपने लिए स्टैंड्स लेना चाह रहे हैं लेकिन नहीं ले पा रहे हैं, और इन द प्रोसेस हो सकता है कि आपको ऐसे लग रहा हो कि आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट कहीं उतनी नहीं रह रही है, आप अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं। और कहीं कुछ वर्गोस के लिए ये भी हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि जो भी लोग आपके आसपास हैं वो आपके बारे में, आपके Partner के बारे में या इस Relationship के बारे में बातें कर रहे हैं। एंड डीपर लेवल के लिए द कवर अप का कार्ड कहता है इसी चीज़ को, या फिर कुछ वर्गोस के लिए हो सकता है आपसे कोई मिस्टेक हुई, कुछ के लिए हो सकता है Partner से कोई मिस्टेक हुई, कुछ के लिए हो सकता है कोई इशू, कोई मसला है, उसको कवर अप करना चाह रहे हैं, प्रोटेक्ट करना चाह रहे हैं, हाइड करना चाह रहे हैं। एंड इसीलिए या फिर अदरवाइज मिड अप्रैल के लिए सेवन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है आप एक पॉज लेते हुए दिख रहे हैं। क्या फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन होना चाहिए, क्या जो भी आप दोनों के बीच में अप्रैल मंथ में हो रहा है उसी से रिलेटेड आपको डिसीजंस लेने चाहिए, चॉइसेस लेनी चाहिए, या फिर से मैं कहूँगी क्या डायरेक्शन आपको लेनी चाहिए उसके बारे में सोचते हुए दिख रहे हैं। और इसी से ही रिलेटेड या फिर अदरवाइज सीकिंग गाइडेंस का कार्ड कहता है अपने किसी लव्ड वन से या फिर you know किसी एस्ट्रोलॉजर से, टैरो कार्ड रीडर से, काउंसलर से, साइकोलॉजिस्ट से, या कोई भी हो सकता है। देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा, कोई फिर से मैं कहूँगी आपका लव्ड वन हो सकता है जिनको आप बहुत ट्रस्ट करते हैं, उनसे गाइडेंस या तो आप लेना चाह रहे हैं या फिर ले रहे हैं।
एंड कहीं एंड अप्रैल के लिए फाइव ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है या तो आप अपने Partner को किसी लेवल पे ब्लॉक कर रहे हैं, अपने और उनके बीच के दरवाजे को बंद कर रहे हैं, उनको इग्नोर कर रहे हैं, निग्लेक्ट कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं, अपनी चीज़ों में इंक्लूड नहीं कर रहे हैं, या ऐसी ही एक फीलिंग आप अपने Partner की तरफ से महसूस कर सकते हैं कि वो आपको रिजेक्ट कर रहे हैं या फिर इतना ज़्यादा इंक्लूड नहीं कर रहे हैं। क्योंकि ये कार्ड आपके लिए है तो जाहिर सी बात है आपके लिए ये एनर्जी ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। रीज़न सब वर्गोस के लिए डिफर रहेगा, लेकिन फाइव ऑफ पेंटिकल्स के नीचे लाइट टू यू का कार्ड कहता है आपके Partner ने या तो आपसे झूठ बोला या फिर आपने किसी लेवल पे Partner से झूठ बोला। ज़्यादा देखिए आपके Partner की तरफ से रहता हुआ दिख रहा है, तो किसी भी तरीके का झूठ आप दोनों के बीच में रहा, या तो आपकी तरफ से या Partner की तरफ से, और इसी वजह से या तो आप उनको इग्नोर कर रहे हैं, आपको ऐसा लग रहा है कि वो आपको इग्नोर कर रहे हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। आपके Partner के लिए सबसे पहला कार्ड है द हाई प्रीस्टेस, और हाई प्रीस्टेस का कार्ड भी कहीं सीक्रेसी की बात करता है, कहीं यू नो किसी चीज़ को छुपाने की बात करता है, बैक स्टेप या बैक सीट लेने की बात करता है, थोड़ा सा विड्रॉ करने की बात करता है, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि बहुत एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट के साथ एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेने की बात करता है। और कुछ टाइम से या फिर अप्रैल स्टार्टिंग में आपके Partner की ऐसी ही एनर्जीज रह रही हैं। डीपर लेवल के लिए all you see is love का कार्ड कहता है या तो वो बहुत कॉन्फिडेंट है आपको लेकर, उन्हें पता है कि आपको कोई उनकी गलती दिखती नहीं है और जब भी, भी वो चाहें आपके साथ रिकनेक्ट कर सकते हैं, और इसीलिए शायद जो भी आप दोनों के बीच में रह रहा है वो विड्रॉ कर रहे हैं। या फिर देखिए ये आपके Partner की एनर्जीज भी हो सकती हैं कि उनको आपसे रिलेटेड सिर्फ लव ही लव दिखता है, आपकी कोई मिस्टेक नहीं दिखती, आपकी कोई गलती नहीं दिखती। और कहीं अप्रैल स्टार्टिंग में उनको ऐसे लग रहा है कि आपने उनसे कुछ छुपाया, या फिर you know हो सकता है वो आपसे कुछ छुपा रहे हैं और थोड़ा सा वो चीज़ों को समझना चाह रहे हैं, थोड़ा सा विजडम से चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। तो फिर से मैं कहूँगी all you see is love आपके Partner की तरफ से ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है क्योंकि उनके लिए कार्ड है, यानी कि उनको आपके अंदर सिर्फ प्यार ही प्यार दिखता है। और कुछ के लिए हो सकता है कि आपके Partner इसी वजह से काफ़ी कॉन्फिडेंट या ओवर कॉन्फिडेंट आपको लेकर हो रहे हैं। और देखिए वो ओवर कॉन्फिडेंट होते हुए ज़्यादा दिख रहे हैं क्योंकि यहाँ पे नेक्स्ट कार्ड है द मैजिशियन. मैजिशियन कहीं बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस की भी बात करता है, लेकिन साथ ही साथ मैनिपुलेटिव एनर्जीज की भी बात करता है, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील करने की बात करता है। तो काफ़ी आपके Partner स्मार्टली चीज़ों को डील कर रहे हैं। फिर से कहूँगी थोड़ा सा या फिर काफ़ी मैनिपुलेट कर रहे हैं।
काफ़ी ज़्यादा you know diplomatically चीज़ों को डील कर रहे हैं। थोड़ा सा यहाँ पे कनिंगली और क्लेवरली भी चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए आपके Partner हैं, आप ज़्यादा समझ पाएंगे कि वो पॉजिटिव सेंस में मैनिपुलेटिव हो रहे हैं या नेगेटिव सेंस में मैनिपुलेटिव हो रहे हैं। उसी हिसाब से आप अपने एक्शन इनिशिएटिव्स लें। When I से पॉजिटिव सेंस में डिप्लोमेटिक हो रहे हैं, मैनिपुलेटिव हो रहे हैं, इसका मतलब कि उनके इंटेंशंस गलत नहीं हैं, जो भी वो कर रहे हैं उसके पीछे उनका इंटेंशन मोटिव ठीक है। और जब मैं कहती हूँ नेगेटिव तरीके से मैनिपुलेट कर रहे हैं, इसका मतलब उनके इंटेंशंस, उनके मोटिव ठीक नहीं है। और इस सिनेरियो में आपको कॉशियस होना चाहिए, कॉन्शियस होना चाहिए, उनकी हर बात को लिटरली नहीं लेना चाहिए। और यहाँ पे भी देखिए आपके लिए हमने देखा लाइट टू यू, तो अगर हम इस सिनेरियो से देखें तो आपके Partner ने आपको झूठ बोला होगा, इसके चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं, जिसकी वजह से आप उनको अवॉइड कर रहे हैं या फिर you know उनको इस चीज़ का एहसास हो रहा है तो वो ही थोड़ा स्मार्टली चीज़ों को डील कर रहे हैं। एंड यहाँ पर एस ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि एंड अप्रैल में जो भी आप दोनों के बीच में हो रहा है, आप दोनों की एनर्जीज हो, आपके Partner पुरानी सारी ही चीज़ों को, पुरानी सारी ही बातों को छोड़कर नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं, एक न्यू बिगनिंग चाह रहे हैं। अब ये न्यू बिगनिंग सब वर्गोस के Partner के लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी मसले इश्यूज आप दोनों के बीच में रह रहे हैं उनको ख़त्म करके आपके साथ एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं। और देखिए कहीं मिड अप्रैल के लिए भी मैजिशियन का कार्ड कहता है कि वो अपनी तरफ से एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, थोड़ा स्मार्टली, क्लेवरली, कनिंगली ले रहे हैं, बट येस एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। एंड एंड अप्रैल के लिए एस ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि अगेन एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, नए सिरे से नई बिगनिंग आपके साथ करना चाह रहे हैं। मूव ऑन का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है, अगर ये लॉन्ग डिस्टेंस Relationship है तो ट्रैवल, अम, या तो वो कर रहे हैं आपसे मिलने के लिए या वो चाह रहे हैं आप ट्रैवल करें, और जो भी इश्यूज हैं, मसले हैं, उनसे आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और इक्का दुक्का Virgo के Partner के लिए हो सकता है कि इस Relationship से आगे बढ़ना चाह रहे हैं। अब देखिए मैं ये नहीं कह रही हूँ कि वो इस Relationship से मूव ऑन कर रहे हैं, ये उनकी सोच हो सकती है, ये उनका एक थॉट प्रोसेस हो सकता है। ये कभी-कभी फीलिंग आ जाती है जब चीज़ें हमारे हिसाब से Relationship में नहीं चल रही होती हैं। अभी हम देखेंगे कि अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है, उससे हमें पिक्चर क्लियर होगी कि हो क्या रहा है। बट यहाँ पे देखिए ज़्यादा मुझे दिखता है जो भी इश्यूज, मसले, प्रॉब्लम्स हैं उनसे आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और अब देखते हैं अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए अप्रैल स्टार्टिंग बहुत ग्रेट नहीं रहती हुई दिख रही है, क्योंकि थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड हर्ट की बात करता है, कहीं एक तकलीफ की बात करता है। अब इन चीज़ों को सुन के आपने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना, क्योंकि आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, ये अप्रैल मंथ की रीडिंग है और अप्रैल स्टार्टिंग के लिए ये कार्ड ज़्यादा you know बात करता है। तो अप्रैल स्टार्टिंग मींस अगर हम अप्रैल को थ्री पार्ट्स में डिवाइड करें तो फर्स्ट टेन डेज या फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल बहुत ग्रेट नहीं जा रहा है।
आप दोनों के कार्ड्स देखें तो यहाँ पे देखिए आपके लिए कवर अप का कार्ड कहता है आप किसी चीज़ को आ, कवर कर रहे हैं और कहीं आपको ऐसे लग रहा है कि आप अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं, आपके Partner भी कहीं उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं और कहीं you know April month के लिए भी थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड हर्ट तकलीफ की बात करता है। डीपर लेवल के लिए ड्रिंक्स बार का कार्ड कहता है कि आप लोग अपने माइंड को डाइवर्ट करने के लिए फ़न, मज़ा, मस्ती में इन्वॉल्व कर रहे हैं खुद को। कुछ के लिए लिटरली होता है, हो सकता है ड्रिंक कर रहे हैं, पार्टी कर रहे हैं, ज़्यादा ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग कर रहे हैं। और कहीं मिड अप्रैल के लिए रिमाइंडर्स का कार्ड कहता है कि आप दोनों को कोई चीज़ एक दूसरे की याद दिला सकती है, पुराने जो अच्छे पल बिताए उनकी याद आ सकती है और इसी वजह से या फिर अदरवाइज़ भी काफ़ी इमोशनल हो रहे हैं, सेंटिमेंटल हो रहे हैं और कहीं चीज़ों को रिजॉल्व करना चाह रहे हैं, चीज़ों को बेटर करना चाह रहे हैं। और देखिए एंड अप्रैल के लिए सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि आप लोगों के बीच में अगर इश्यूज, मसले चल रहे हैं या फिर कुछ भी छोटी मोटी नोक झोंक चल रही है, प्रॉब्लम्स चल रही हैं, वो कहीं रिजॉल्व होती हुई दिख रही हैं। एंड यहाँ पे सरप्राइज का कार्ड कहता है कि आप दोनों में से कोई एक दूसरे जन को सरप्राइज दे सकते हैं या फिर all of a sudden you know ये एक चेंज आपके Relationship में आता हुआ दिख रहा है। बहुत एक लविंग, केयरिंग, प्यार मोहब्बत वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं और इसके लिए सब Virgo और उनके Partner के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन पास्ट में जो भी आपने अच्छे पल एक दूसरे के बिताए और पास्ट का जो भी आप लोगों का बहुत एक स्ट्रांग बॉन्ड रहा, उसका वास्ता एक दूसरे को देते हुए या फिर खुद को ही देते हुए चीज़ों को कहीं बेटर करना चाह रहे हैं या फिर चीज़ें बेटर हो रही हैं। तो ये था वर्गोज़ आप लोगों के लिए अप्रैल 2024 की Love Tarot Reading। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।